हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग 6 जनवरी 2022 को जो आपका ctet का एग्जाम हुआ था उसमें cdp के जो क्वेश्चन पूछे गए थे उन क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। और दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट बोल रहे थे कि मैम ये क्वेश्चन यानी आपका जो 15 नंबर pedagogy होता है या फिर 30 नंबर जो टोटल होते हैं आप पूरा क्यों नहीं करवा रही हैं। तो दोस्तों मैं आपसे यही बताना चाहूँगी क्योंकि आज मैंने सारे सीरीज़ में बताया है, यानी ईवीएस की सीरीज़ में भी बताया है और हिंदी में भी बताया है। तो दोस्तों मैं इसमें भी बताना चाहूँगी, मैं इसलिए सारे क्वेश्चन नहीं लेती हूँ क्योंकि कुछ क्वेश्चन होते हैं जो मैं आपके करवा चुकी हूँ, जो रिपीट होते हैं हर शिफ्टों में। तो मेन रीज़न यही है कि क्वेश्चन का रिपीट होना, क्योंकि मैं बार बार वही क्वेश्चन आपको दूंगी तो आपको भी लगेगा कि मैम बार बार एक ही क्वेश्चन रिपीट करवा रही हैं। दोस्तों कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जैसे मैं बताती हूँ ctet के फेवरेट क्वेश्चन है, तो उन क्वेश्चन को हर शिफ्टों में पूछा जाता है ctet द्वारा। तो इस वजह से मैं उन क्वेश्चन को बार बार नहीं लेती जो मुझे लगता है कि ये नया है, आपने अभी तक नहीं किया है या नहीं देखा होगा, न्यू पैटर्न दिखता है, तो मैं वो क्वेश्चन आपके सामने प्रेजेंट करती हूँ। तो आप ऐसा कुछ अंदर मन में मत रखिए कि मैं सारे क्वेश्चन नहीं सॉल्व करवाती हूँ। दोस्तों अगर आप स्टार्टिंग से सीरीज को देखेंगे पूरी तो आपको समझ आएंगे, क्योंकि कोई क्वेश्चन आपका मिस नहीं होगा। सारे क्वेश्चन मैं सॉल्व करवा चुकी हूँ। बाकी जो अदर 6 जनवरी का जो पेपर है इसको सॉल्व करवा रही हूँ, अब इसके बाद जो अगला पेपर होगा उसको करवा दूँगी। तो स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यास अधिगम अनुकूलता वाले छात्रों का समावेश सुनिश्चित करने में प्रभावी होगा? ऑप्शन फर्स्ट है अभिव्यक्ति के लिए केवल निश्चित विधा को अनुमति दें। सेकंड है विफलता का आरोपण क्षमता की कमी का कारण। थर्ड है बहुत लंबा और बारंबार दत्त कार्य दें। फोर्थ है सूचना प्राप्त करने के लिए कई विकल्प प्रदान करें। तो दोस्तों जैसा कि आप क्वेश्चन में देख पा रहे होंगे, निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यास अधिगम अनुकूलता वाले छात्रों का समावेश सुनिश्चित करने में प्रभावी होगा, ये हमें बताना है। अभिव्यक्ति के लिए केवल निश्चित विधा को अनुमति दें, केवल जैसा कि मैंने बताया है केवल वर्ड जहां आएगा ये निगेटिव होगा, यानी ये नहीं होगा आपका। विफलता का आरोपण क्षमता की कमी का कारण ये भी नहीं होगा। बहुत लंबा और बारंबार दत्त कार्य दें ये भी आपका नहीं होगा, यानी सूचना प्राप्त करने के लिए कई विकल्प प्रदान करें। आप, आपका जो ऑप्शन 4 है ये करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 पूरे देश के लिए प्राथमिक स्तर पर किस भाषा को निर्देशित के माध्यम से प्रस्तावित करती है? ऑप्शन फर्स्ट है हिंदी, सेकंड है अंग्रेजी, थर्ड है संस्कृत, फोर्थ है मातृ सॉरी मातृभाषा या फिर घर की भाषा। तो इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में करिए। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 पूरे देश के लिए प्राथमिक स्तर पर किस भाषा को निर्देशित कर के माध्यम से प्रस्तावित करती है? ऑप्शन फर्स्ट है हिंदी, सेकंड अंग्रेजी, थर्ड है संस्कृत, फोर्थ है मातृभाषा या फिर घर की भाषा। तो दोस्तों जैसा कि आपका ये मातृभाषा या फिर घर की भाषा जो है ये आपका करेक्ट आंसर होगा, यानी फोर्थ ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, बैठने की व्यवस्था में अधिगम प्राप्त करने का समूह में कार्य करना किस कक्ष की विशेषता है? ऑप्शन फर्स्ट है व्यवहारवादी वर्ग कक्ष, सेकंड है सामाजिक रचनावादी वर्ग कक्ष, थर्ड है शिक्षक सेंट्रल कक्षा कक्ष, फोर्थ है पाठ वर्ग कक्ष उत्तर छिपाने के लिए।
बैठने की व्यवस्था में अधिगम प्राप्त करने का समूह में कार्य करना किस कक्ष की विशेषता है? पाठ वर्ग कक्ष उत्तर छिपाने के लिए, शिक्षक सेंट्रल कक्षा कक्ष, व्यवहारवादी वर्ग कक्ष, सामाजिक रचनावादी वर्ग कक्ष, ये आपका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार मूल्यांकन का क्या उद्देश्य क्या है? ऑप्शन फर्स्ट है रटने की क्षमता का परीक्षण, सेकेंड है पुनरुत्पादन व स्मरण रखने की क्षमता को नापना, थर्ड है बच्चों को सीखने की प्रक्रिया में मदद करना, फोर्थ है पूरे देश में बच्चों की तुलना करने की आशंका जताते हैं। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार मूल्यांकन का उद्देश्य क्या है? रटने की क्षमता का परीक्षण, ये आपका नहीं होगा। पुनरुत्पादन व स्मरण रखने की क्षमता को नापना, ये भी नहीं होगा। फोर्थ है पूरे देश में बच्चों की तुलना करने की आशंका जताते हैं, ये भी नहीं, यानी बच्चों को सीखने की प्रक्रिया में मदद करना दोस्तों, ये यानी थर्ड ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख पा रहे होंगे, समावेशन का क्या अर्थ है? फर्स्ट है सभी विद्यार्थियों का उनकी सामाजिक पहचान से निरपेक्ष होकर अपनाना, सेकेंड है अनुचित प्रयास और अलगाव पैदा करने वाली बाधाओं को अनदेखा करना, थर्ड है भेदभाव को बढ़ावा देना और मतभेदों के प्रति असहिष्णुता रखना, फोर्थ है भागीदारी और जुड़ाव के असमान अवसर। तो इसका आंसर आप लोग करिए, समावेशन का क्या अर्थ है? फर्स्ट है सभी विद्यार्थियों का उनकी सामाजिक पहचान से निरपेक्ष होकर अपनाना, अनुचित प्रयास और अलगाव पैदा करने वाली बाधाओं को अनदेखा करना, भेदभाव को बढ़ावा देना और मतभेदों के प्रति असहिष्णुता रखना, भागीदारी और जुड़ाव के असमान अवसर। तो दोस्तों सभी विद्यार्थियों का उनकी सामाजिक पहचान से निरपेक्ष होकर अपनाना, यानी फर्स्ट ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, एक शिक्षक को अपने विद्यार्थियों को किसी प्रश्न का उत्तर देने के लिए सहज अनुमान लगाने के लिए क्या करना चाहिए? ऑप्शन फर्स्ट है प्रोत्साहित करना चाहिए, या फिर अनदेखा करना चाहिए, या फिर दंडित करना चाहिए, या फिर अवरुद्ध करना चाहिए। तो दोस्तों इसका आंसर आप लोग करिए, इसका आंसर आप लोग फटाफट करिए कमेंट बॉक्स में। एक शिक्षक को अपने विद्यार्थियों को किसी प्रश्न का उत्तर देने के लिए सहज अनुमान लगाने के लिए क्या करना चाहिए? दोस्तों जिन लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया वो लाइक कर दें और प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जो नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों ये प्रोत्साहित करना चाहिए, यानी फर्स्ट ऑप्शन जो है ये हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, किस तरह के पाठ्यक्रम को लागू करके विद्यार्थियों की विफलता को कम किया जा सकता है? किस तरह के पाठ्यक्रम को लागू करके विद्यार्थियों की विफलता को कम किया जा सकता है, ये हमें बताना है। फर्स्ट है जो उनके सामाजिक संदर्भ से जुड़ा हो, सेकंड है जो अत्यधिक चुनौतीपूर्ण और जटिल हो, थर्ड है जो उनके दैनिक जीवन के लिए अप्रासंगिक हो, फोर्थ है जो मूर्त से अमूर्त से सरल की ओर बढ़ता हो। तो दोस्तों इसका आंसर करिए, किस तरह के पाठ्यक्रम को लागू करके विद्यार्थियों की विफलता को कम किया जा सकता है, जो उनके सामाजिक संदर्भ से जुड़ा हो, जो अत्यधिक चुनौतीपूर्ण और जटिल हो, जो उनके दैनिक जीवन के लिए अप्रासंगिक हो, फोर्थ है जो अमूर्त से सरल की ओर।
बढ़ता है। पाठ्यक्रम को लागू करके विद्यार्थियों को विफलता को कम किया जा सकता है। दोस्तों फर्स्ट ऑप्शन आप देख पा रहे होंगे जो उनके सामाजिक संदर्भ से जुड़ा हो, यानी फर्स्ट ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। छात्रों को नए सहयोगी पढ़ते समय शिक्षक को निम्नलिखित में से किससे बचना चाहिए? फर्स्ट है उन्हें दिए गए संक्षेप में से सामान्य गुणों के लिए कहें। सेकेंड है उस संबंध से संबंधित गैर उदाहरण प्रस्तुत करें। थर्ड है पहले जटिल को प्रस्तुत करें और फिर सरल की ओर बढ़ें। फोर्थ है नई जानकारी को पिछले ज्ञान से जोड़ना। जैसा कि क्वेश्चन आप समझ पा रहे होंगे, छात्रों को नए सहयोगी पढ़ते समय शिक्षक को निम्नलिखित में से किससे बचना चाहिए ये हमें बताना है। उन्हें दिए गए संक्षेप में से सामान्य गुणों के लिए कहें, उस संबंध से संबंधित गैर उदाहरण प्रस्तुत करें, ये भी हमारा सही है। हमें किससे बचना चाहिए तो पहले जटिल को प्रस्तुत करें और फिर सरल की ओर बढ़ें, इससे हमें बचना चाहिए। ठीक है, थर्ड ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। लेव वाइगोत्स्की का मानना था कि फर्स्ट है सीखना केवल ज्ञान का अवशोषण है, सेकंड है सीखने की कमाई के प्रति एक नियंत्रण है। आप निगेटिव वर्ड देखते रहिएगा। ज्ञान को शिक्षकों द्वारा छात्रों को निष्क्रिय तरीके से शिक्षित किया जा सकता है। फोर्थ है ज्ञान का सनिर्माण उस क्षेत्र में होता है जो बच्चे के स्वतंत्र रूप से कार्य करने वाले वजूद की मदद से करता है। दोस्तों इसका आंसर आप लोग करिए और यहाँ पे आप निगेटिव वर्ड देख पा रहे होंगे। लेव वाइगोत्स्की का मानना था कि सीखना केवल ज्ञान का अवशोषण है, सीखने की कमाई के प्रति एक नियंत्रण है, ज्ञान को शिक्षकों द्वारा छात्रों को निष्क्रिय तरीके से शिक्षित किया जा सकता है। नहीं दोस्तों, यहाँ पे ज्ञान का सनिर्माण उस क्षेत्र में होता है जो बच्चों के स्वतंत्र रूप से कार्य करने वाले वजूद की मदद से करता है। ये हमारा फोर्थ ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन आप देख पा रहे होंगे प्रगतिशील शिक्षा के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन बताता है कि शिक्षा स्वयं ही जीवन है? फर्स्ट है स्कूलों की आवश्यकता नहीं है, बच्चे अपने जीवन के अनुभवों से सीख सकते हैं। बी है स्कूलों में शिक्षा सामाजिक और प्राकृतिक दुनिया को प्रतिबिंबित करें। सी है जीवन सच्चा शिक्षक है। फोर्थ है स्कूल शिक्षा को यथासंभव लंबे समय तक जारी रखना चाहिए। जैसा कि आप क्वेश्चन को समझ पा रहे होंगे, प्रगतिशील शिक्षा के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन बताता है कि शिक्षा स्वयं ही जीवन है? स्कूलों की आवश्यकता नहीं है, बच्चे अपने जीवन के अनुभव से सीख सकते हैं, ये आपका बेस्ट आंसर नहीं होगा। जीवन सच्चा शिक्षक है, ये भी नहीं होगा। स्कूल शिक्षा को यथासंभव लंबे समय तक जारी रखना चाहिए, ये भी नहीं होगा। यानी स्कूलों में शिक्षा सामाजिक और प्राकृतिक दुनिया को प्रतिबिंबित करे, ये बी ऑप्शन हमारा सबसे बेस्ट होगा, यानी करेक्ट आंसर होगा। तो दोस्तों ये थे इस सीरीज के दस क्वेश्चन, कैसे लगे आप लोगों को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और जैसा कि आपके जो कमेंट आ रहे थे, मैम पूरा तीस क्वेश्चन करवाइए या पंद्रह नंबर का पेडागोजी पूरा करवाइए, तो स्टार्टिंग में मैंने बता ही दिया।